हम सब इंसानों की एक आम सी आदत होती है कि हम लोगों को उनके कैरेक्टर से जज करते हैं। अगर किसी व्यक्ति का कैरेक्टर अच्छा है तो वो अच्छा आदमी होगा, और अगर किसी का कैरेक्टर बुरा है, वो बैड कैरेक्टर का है, तो वो पक्का ही बुरा आदमी होगा। तो क्या आपको लगता है कि कोर्ट के जजमेंट में भी किसी पार्टी के कैरेक्टर से उसके केस पर कुछ असर पड़ता है या नहीं पड़ता है, या फिर इंडियन लीगल सिस्टम में, इंडियन कोड में इसके बारे में, कैरेक्टर के बारे में कुछ प्रोविज़न दिए गए हैं या नहीं दिए गए हैं? तो आज के इस वीडियो में हम इसी Indianevidenceact के अंतर्गत कैरेक्टर के बारे में दिए गए प्रोविजन, जो कि इसके मीनिंग और इसके रिलेवेंसी से संबंधित हैं, इन सब के बारे में बात करने वाले हैं। तो बिना किसी अनावश्यक भूमिका के चलिए आरंभ से प्रारंभ करते हैं। कैम्ब्रिज डिक्शनरी के अनुसार किसी व्यक्ति के कैरेक्टर से मतलब वो सारे पर्टिकुलर कॉम्बिनेशन ऑफ क्वालिटीज़ होती हैं जिनकी वजह से वो व्यक्ति बाकी के व्यक्तियों से थोड़ा सा अलग बन जाता है। जैसे कि किसी व्यक्ति का ऑनेस्ट होना, या फिर उसका लिबरल होना, या फिर गुड मॉडेस्ट का होना, या उसके वायलेंट होना, तो ये सब चीज़ें एक कैरेक्टर के ट्रेट्स कहे जा सकते हैं। Indianevidenceact के सेक्शन 55 में कैरेक्टर के अंतर्गत दो चीज़ें इंक्लूड की गई हैं, जहां पे पहली चीज़ किसी व्यक्ति का रेपुटेशन, जिसको हम हिंदी में प्रतिष्ठा कहते हैं, और दूसरे के अंतर्गत इसका डिस्पोजिशन या व्यक्ति का स्वभाव आता है। सामान्य शब्दों में रेपुटेशन का मतलब किसी अन्य व्यक्ति की नज़र में वो व्यक्ति कैसा है, वो समाज की नज़र में कैसा है, ये चीज़ें उस व्यक्ति के प्रतिष्ठा को शो करती हैं, उसके रेपुटेशन को शो करती हैं। और इसके अलावा डिस्पोजिशन या स्वभाव का मतलब वो पर्टिकुलर वे होता है जिस वे में वो व्यक्ति बिहेव करता है। Indianevidenceact में सेक्शन 55 के अंतर्गत कैरेक्टर में दिए गए इन दो फीचर्स को एज अ होल पूरा का पूरा फीचर्स को लिया जाना चाहिए, ना कि किसी व्यक्ति के एक किसी पर्टिकुलर एक्ट को। Indianevidenceact के अंतर्गत दिए गए कैरेक्टर when relevant या कैरेक्टर की रिलेवेंसी को दो अलग-अलग पार्ट में डिवाइड करके पढ़ सकते हैं, जहां पे पहला पार्ट इसके सिविल केसेस से डील करेगा और दूसरा पार्ट इसका क्रिमिनल केसेस से डील करेगा। सिविल केसेस के अंतर्गत आएंगे सेक्शन 52 और सेक्शन 55, और जबकि क्रिमिनल केसेस के अंतर्गत आएंगे सेक्शन 53, सेक्शन 54 और सेक्शन 53A। तो सबसे पहले हम बात करते हैं अपने पहले पार्ट के बारे में, जो कि सिविल केसेस से डील करता है। तो इसमें सेक्शन 52 के अंतर्गत ये प्रोविज़न दिया गया है कि एक सिविल केसेस के अंतर्गत अगर कोर्ट में प्रोसीडिंग चल रही है तो किसी आरोप के संबंध में किसी भी पार्टी के गुड कैरेक्टर के होने से या बैड कैरेक्टर के होने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा। यानी यहाँ पे पार्टीज के जो कैरेक्टर हैं वो इररिलेवेंट माने जाएंगे, यहाँ पे प्रासंगिकता नहीं रखेंगे। जैसे मान लीजिए कि एक केस के दौरान प्रोसिक्यूशन ये आरोप लगाता है, प्रोसिक्यूशन के पास कोई उसमें एविडेंस नहीं बचा है कि वो प्रस्तुत करके एक्यूज्ड को दोषी करार दिला सके, तो इस संबंध में प्रोसिक्यूशन ये आरोप लगाना शुरू करता है कि ये जो एक्यूज्ड व्यक्ति है ये बहुत ही बैड कैरेक्टर का है, बहुत ही बुरा आदमी है और इस बेस पे आप इनको सजा दे दीजिए। तो यहाँ पे इस केस में इस प्रोसिक्यूशन के तर्क को नकार दिया जाएगा।
सेक्शन 52 के दो एक्सेप्शंस या अपवाद दिए गए हैं, जहां पे सबसे पहला अपवाद इसका ये है कि अगर किन्हीं केसेस में सिविल मैटर्स में किसी व्यक्ति का, किसी पार्टी का कैरेक्टर ही फैक्ट इन इशू है तो यहाँ पे वो कैरेक्टर रिलेवेंट हो सकता है। और दूसरे पॉइंट के अंतर्गत इसका जो दूसरा सेक्शन है सेक्शन 55, वो खुद यहाँ पे इसका एक्सेप्शन या अपवाद सेट करता है, जहाँ पे सेक्शन 55 में ये प्रोविज़न दिया गया है कि अगर किसी सिविल केसेस में मामला पूरा डैमेज के अमाउंट के कंसिडरेशन से रिलेटेड है, जिसमें कोर्ट को उस अमाउंट को कंसीडर करके अवार्ड देना है, तो इस केस में एक व्यक्ति के जो कि प्लेंटिफ होगा, इस पार्टी में ओरिजिनल प्लेंटिफ होगा, उसका कैरेक्टर रिलेवेंसी रखता है, यहाँ पे प्रासंगिकता रखता है। डी शास्त्री वर्सेस के बी सोहाय के केस में भी सेम चीज कोर्ट ने ऑब्जर्वेशन दी थी कि अगर किसी जो मामला है, पूरा मामला किसी प्लेंटिफ के उस क्लेम किए गए अमाउंट के कंसिडरेशन से रिलेटेड है, तो इसमें पार्टी का जो कि ओरिजिनल प्लेंटिफ होगा उसका बैड कैरेक्टर या गुड कैरेक्टर रिलेवेंट रखता है। जैसे मान लीजिए कि कोई मानहानि का या डिफेमेशन का मामला है, तो इस डिफेमेशन के मामले में अगर प्लेंटिफ एक गुड कैरेक्टर का है तो यहाँ पे उसको जो भी अमाउंट दिया जाएगा, जो क्लेम किया गया है अमाउंट डैमेज का, वो ज़्यादा होना चाहिए क्योंकि उसके रेपुटेशन को ज़्यादा हानि हुई है। लेकिन अगर यहीं पे प्लेंटिफ एक बैड कैरेक्टर का है, थोड़ा बेईमान है, धूर्त आदमी है, तो यहाँ पे अमाउंट कम ज़्यादा हो सकता है। कोर्ट द्वारा उसके कैरेक्टर को जज करके, उसको कैरेक्टर को ध्यान में रख के ही एक अमाउंट को कंसीडर किया जाएगा। और दूसरा पार्ट जो कि क्रिमिनल केसेस का मैटर है, इसमें दो सेक्शन दिए गए हैं, जहाँ पे पहला सेक्शन 53 और दूसरा सेक्शन 54 का है। इसमें पहला सेक्शन जो कि 53 है उसको आप जनरल रूल कह सकते हैं और सेक्शन 54 को इसका, इस जनरल रूल का एक्सेप्शनल पोर्शन भी कह सकते हैं, क्योंकि यहाँ सेक्शन 53 के अंतर्गत ये कहा गया है कि अगर क्रिमिनल मैटर्स में एक एक्यूज्ड गुड कैरेक्टर का है तो ये चीज़ रिलेवेंट होती है, रिलेवेंसी रखती हैं। और ठीक इसके उलट इसके अपवाद में जो कि सेक्शन 54 में दिया गया है, इसमें यह कहा गया है कि अगर इसमें एक्यूज्ड पर्सन एक बैड कैरेक्टर का है तो ये चीज़ इररिलेवेंट मानी जाएंगी। लेकिन सेक्शन 54 के एक्सप्लेनेशन ही इसके एक्सेप्शंस माने जा सकते हैं, जहां पे पहले एक्सप्लेनेशन में ये कहा गया है कि अगर किसी पार्टी का कैरेक्टर ही फैक्ट इन इश्यू है तो यहाँ पे उसका गुड या बैड कैरेक्टर होना रिलेवेंट हो सकता है। और दूसरे एक्सप्लेनेशन के अंतर्गत ये कहा गया है कि एक एक्यूज्ड व्यक्ति का प्रीवियस कन्विक्शन एक बैड कैरेक्टर के एविडेंस की तरह लिया जा सकता है। जैसे मान लीजिए कि Indian Evidence Act के सेक्शन 71 में यह प्रोविज़न दिया गया है कि किसी व्यक्ति के अगर जिसको पहले ही प्रीवियस कन्विक्शन मिल चुका है, पहले ही एक बार सज़ा मिल चुकी है, सज़ा याफ्ता व्यक्ति है, तो अगर उसको दोबारा सज़ा दी जानी है तो यहाँ पे उस व्यक्ति का अपराध और भी गंभीर हो जाएगा और सज़ा और भी भारी भरकम दी जाएगी। और इसीलिए सेक्शन 53 और सेक्शन 54 को दोनों को ही मिलाकर ये कहा जा सकता है कि एक एक्यूज्ड व्यक्ति का गुड कैरेक्टर रिलेवेंट रखता है, मायने रखता है, उसकी प्रासंगिकता होती है, लेकिन उसका बैड कैरेक्टर मायने नहीं रखता। और सबसे लास्ट में Indianevidenceact के अंतर्गत दिए गए कैरेक्टर के इस प्रोविजन को कंक्लूड करते हुए Bhagwan Swaroop versus state of Maharashtra case में दिए गए ऑब्जर्वेशन को बताया जा सकता है, जहां पे कोर्ट ने ये कहा था कि किसी मामले में व्यक्ति का कैरेक्टर एक वीक टाइप ऑफ एविडेंस है, इसको कहीं भी एक पॉजिटिव एविडेंस की तरह कंसिडरेशन में नहीं लिया जाना चाहिए। तो आज के लिए इस वीडियो में बस इतना ही। I hope आपको ये सारे ही पॉइंट्स अच्छे से समझ में आ गए होंगे। बाकी के लॉ से रिलेटेड वीडियोस, पॉइंट्स और टॉपिक्स के लिए बने रहिएगा हमारे साथ। नमस्कार।